मैं मम्मा बापा की खाने के लिए कर रहा था सफर मेरा मुझे लगता है कि बहुत-बहुत माइंड ब्लूइंग रहा है हर किसे को ऐसी उमीद होती है मतलब अच्छी बात है कि आप हर इंसान सबसे बेस्ट के एम करता है लेकिन आज में यहां फिनाली तक पहुचा मेरे लिए बहुत-बाथ है बहुत बड साथमें लोग जिन्inson बहुत सभी बहुत काबिल है और उनके बीच में यहां तक पहुचना मैं बहुत खुश हूँ हूं with your intent मैं आपको बता हूं मैं मैं आज गलत ऐसा मैं सकसे बताता हूं मुझे टॉफ अगर यह टॉप 10 भी होता और तब भी आप पूछता है तो मुझे उतनी उमीद या नाउमीद थी अपने आप से जितनी आज थी यहां तक पहुचने की क्योंकि जब आप उस घर में होते हो तो आपके लिए हर इंसान जो है जो अंदर है घर में उसकी अपनी कहानी चल रही ह अपने दिमाग में उसको लग रहे है कि वो बहुत अच्छा कर रहा है लेकिन आपको नहीं पता कि Gा पसंद आ रहा है इनो अट पिर इस उसट बी तो मुझे हर बार जब नॉमिनेट किया है बाई-स आप इतनी बार नॉमिनेट किया गया तो मुझे हर बार में बड़ा कि आपको नहीं पता कि भाहर 24 गंटे में क्या दिख रहा है क्या नहीं है लेकिन जब मैं यहां तक पहुचा और आज जो सुभे चाली हुई तो मैं आपको देखके बार बार आईने के सामने देखके बोला था यहां तुन्हें यहां तक तू आ गया तू आगया तू आखरी मैं डिजर्ब करता था वह बहुत ही अल्ला का बंदा है और सच्चा है और अच्छा है और बच्चा है और काम्याभी उसकी कदम चूम रही है I'm really happy for him इस बिल्कुल 100% और आज मुझे लगता है कि मुझे नहीं बता है कि से पहले किसी सीजन में ऐसा हुआ है कि नहीं हुआ पर इस सीजन में एक नहीं दो आवाज मिले एक MC स्टैंड को जो उसने अवाड लिया और एक मुझे जैसी में बहार आया और मतला हेलो एकता कपूर मै मैं सेल्फी वीडियो मना ही है मेरे लिए मुझे ला समझ रहे हो तो वो मेरे लिए बहुत बड़ा अवाड है तो यू आई थिंक वो जीत जो पापा बोल रहे थे I think I'm already there you know मुझे नहीं बता भी नहीं है क्यो शो क्या है क्या नहीं है but just for the fact कि मैं कलर्स में हूँ हूँ एक कपूर किया शो है एक तम वाम का I'm really really happy and it's an achievement for me, jeet है मेरे लिए करने वाला पर मेरे को थोड़ा सा honestly वो देन ऐसा था मेरे लिए और मैं बहुत honestly आपको बोलूंगा मैं बिग बॉस की सेट पे हूँ और बिग बॉस की सेट पे पहले दिन से आज तक अगर आपने लोंने कभी भी कोई भी टास्क देखा हुगा तो मैंने अपना 100 प्रतिशत दिया और मैं जीता हूँ वो राश्न का टास्क को तो आ वस अंडर तो मेरे लिए अगर और छार वर जब ये वो एपिसोड चालू हुआ था और उन्होंने एक देमो दिखाया था कि क्या क्या होता है तो वहां से मुझे ऐसा लगा कि अरे बाप रहे तो मैं मैंने फेर यह सोचा कि यार बिग बॉस आज मैं जहां पर हूँ बिल्कुल फिनाले के पास में तो इसको 200 परसें नेता हूं फिर हाथ जोड़के प्यार से माफी मांग लोगा और रोहे चेट्टी है सामने तो ऐसे ओक्योकी रहेगा तो वह लेंगे नहीं कभी तो पर है मेरे ले तो आए वुड़ बिल्ली हाभी तो मंदी कहीं तो जीता है उच्छी वात है नहीं मंदी को सपोर्ट नहीं किया गया मैं आपको बताता हूं मंदी एक शब्द है उसको आप ऐसा समझें कि एक परिवार बना वहाँ पे जो सब लोग एक d scared के साथ में खड़े थे और वो लोग एक दूसरे के साथ में बहुत अच्छे थे कोएक्जिस्टिन्स भर अच्छी थी उनकी और ़ो to get together थे and that worked for them और इस शो में क्या work करेगा क्या नहीं करेगा किसी को भी नहीं पता हर आद्म अपना अपने इंटर्प्रेटेशन लेकर आता है आपको लगता है विग बहुत बाइस होते होंगे किसी के लिए भी बिल्कुल ऐसा नहीं है कोई बाइसनेस नहीं है हां जी आपको कई आपको कर लो है कि अबब देना अब निकला हूँ अपने आपके ओपर था थो पर दो कॉंस्ट्रेट कर लो हुआ अपने आपको बाइस करूंगा क्यों कि बाहर वा प्यार हुआ है मेरे ले एक और बहुत अचीवमेंट था है शो में एन हम लोग सब लोग सलमान सहर का या या शारुक सहर का जेस्टर कोपी करते हैं तो मैं इस आंसर करना जवाब उस जेस्टर से जूँगा जो सलमान सर ने मेरा कॉपी किया मतला इमाजन करो सलमान घान मेरा जेस्टर कॉपी कर रहा है इस लाइक I don't know I don't know if I am confused or not आपकी रेप्टीशन पर आपकी प्रियंका की अंकीज के साथ जोग हुआ पिलिए मतलव मतलब यह कि आप इसम के परेखें के क्यों अंग रने को इसम इसमरी में हरो नज भूचाइब मैं मैं एक एक्र करें मैंने पहले दिंसे बहुता हु आप इसे धी से मरे मैं हर चीज Осब हंता हुआ मैं आपको honestly बता हूँ पहले तो यह गेम नहीं है मेरे लिए शो है मैंने हमेशा यह चीज बोला और पिसोड में पता नहीं दिखाया है लेकिन मैंने बहुत लोगों के लिए बिग बॉस एक गेम है लेकिन मेरे लिए बिग बॉस एक शो है अब उस शो में जो शो का शब्द ह होता है दिखाना और जो आप दिखाते हो तो आप किसी चीज़ के लिए आप लोग भी कुछ कुछ दिखा रहे हैं होपिंग कि वो जो आप दिखा रहे हैं वो जनता को पसंद आएगा वो क्या है और क्या पसंद आएगा वो सरफ जनता जानते है तो अगर आज स्टैन ट्र प्रोफी उसने कमाई और वो हक है मैं खुशियों की तरफ जादा देखता हूं सर तो मैं एमसी के लिए खुश हूँ बाके मैं अपने लिए ही दुखी नहीं हूँ तो मैं किसी और के लिए क्यों दुखी हूँगा मतलब मैं खुदी यह आज मुझे लगता है कि पता है कि कर रहा डिप्लोमेटिक नहीं हो रहा लेकिन आज अगर आप हमारे पॉइंट ऑफ यू से यह सुभे से जो हम हमने बिताया है इंफाक्ट कल रात से कल शाम से जो हमने समय बिताया है खाना खाया है और साथ निभाया एक दूसरे का आज तक जब तक हम भार निकले हम सब को एक जीस पता थी कि आर सुनो आप वो ट्रॉफी ना एक वो हो गया एक एक क्रिसेंडो है यूनो एक दर्वाजा है लेकिन आप दहलीज तक पहुंच जाते हो ना आपको पता भर पहुंच गए हो तो हम सब वो पहुंच चुके हैं और हम सब विनर्स है यार क्यूंकि यहां मैं अपना समान खोला था और मैंने अपना समान खोला था और आज सुबह बोला गया कि अपना समान मतलब बिग बॉस ने बोला कि समान पैक कर ले यह अपना अपना सग्रिगेट कर ले तो यूल हिट दे फ्लोर मैंने अपना समान खुद बांदा और मैं बहुत क्योंकि मैं मैंने बहुत हों समान बांदा इस घर में . ना विकास हो, श्रीजित अब बहुत लोगे क्या भ Хотप masks कर should पह अब गरिये और टेरा। बहुत लोग tracked अब एक हम रख देता है . मैंने मेरा समान किसी कि निउग मैं आपको बता हूँ मेरे उपर ना जितने सवाल इहां पर उठाए गए मुझे नहीं लगता कि किसी और ने भी किसी और के उपर उतने सवाल उठाए होंगे तो इस घर में ना सबने हर किसी के बारे में बहुत कुछ बोला है और क्यूंकि यह शो ऐसा है यह घर ऐसा है कि बहुत सारे आपको बहुत हटेक होता है बहुत ज्यादा कंस्ट्रेंज होती हैं आपको और उस कंस्ट्रेंज में आपके जो इमोशन होते हैं क्यूंकि आपके प जैसे आप लोग भी घर जब जाते होंगे एक हेटेक दे के बाद में तो अपने घर पे जाते हैं ममी से बीबी से बच्चों से मिलते हैं तो एक डीटॉक्स होता है वो नहीं है वहाँ पर तो धीज़ीर करके न ऐसा हो जाता है कि आप लोगों आप न बहुत कुछ बिना सोच मैंने उसे कभी मुद्धा नहीं बनाया क्योंकि मैं यह समझता हूं कि यह शो में जाने अन जाने में आप ऐसे एमोशन पर आ जाते हैं कि आप शायद नहीं भी हैं वो इंसान लेकिन आप वो बन जाते हैं खाने में भूप में और सारी चीजों के टेंशन में नॉमिनेशन है, Captancy है, Rashan है, you know, Saving है अभी तो इस बार तो बहुत कोछ अलग-अलग था तो इसमें बहुत लोगोंने बोला है साथ कुछ मेरे बार में भृत कुछ बोला है लेकिन वो सब माफ है तो मैं थिन कभी उस चीज़ को बुरा नहीं माना कु जूला तो घाक या यह मै यह मैं यह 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 मेरा ग्राज्वएशन का जाकल फारिपा और हम और घत उछके आनल कर दाском मतलब कहां से ये चीज चाले हुए ही and I think this is a graduation jacket for me today to the next phase of my life जो अब इस घर के बाहर होगा शाली गानाल चिकन के साथ और तारा कॉर्वर्सी बनाई गाले चिकन बहुत इंपॉर्टेंट है मैंने नहीं मैं कल मैं बता रहो आपको पहले तुम्हें चिकन का धन्यवाद दूंगा और पहले प्रणाम करूंगा किसी चिकन के पास ने बताया था मैं फिरको चिकन आप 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 क्या आप P आप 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 व व आप 5 आप पर आपने देखा भी रोहेच छेटी का जो रोहेच सर का एपिसोड था नंबर वनाया है तो कौह सा कमजोर हुए आपनों से मिलूंगा अपनों से जानूंगा कि उनको क्या लगता है कि जो मुझे जानते हैं मेरी आत्मा को जानते हैं और जिन्हों ने देखा है मैंने तो देखा ने मुझे नहीं पता दूसरे कमरे में क्या हो रहा है